Hello everyone, welcome back to my channel kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस ज़रूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। आज की वीडियो में बताने वाली हूँ करवा चौथ के बारे में। जी हाँ, 2022 में करवा चौथ कब है, वो व्रत विधि, जी हाँ करवा चौथ व्रत विधि बताऊंगी, तिथि बताऊंगी, शुभ मुहूर्त बताऊंगी और पूजा विधि भी बताऊंगी। तो सारी चीज़ बताने वाली हूँ, तो बने रहिए मेरे। करवा चौथ का व्रत 13 अक्टूबर 2022 को है। करवा चौथ का शुभ मुहूर्त, पूजन विधि और महत्व। करवा चौथ का त्यौहार को लेकर हर साल की तरह इस बार भी महिलाएं बेहद उत्सुक नजर आ रही हैं। इस दिन को ख़ास बनाने के लिए वे अभी से ही शॉपिंग में लग गई हैं। इस दिन वे सबसे हटकर लगने के लिए गहनों और साड़ियों पर विशेष ध्यान दे रही हैं। अगर कोई महिलाएं शादी के बाद पहली बार करवा चौथ का व्रत रख रही हैं तो ये उसके लिए और भी अधिक खास बन जाता है। आइए हम आपको साल 2022 के करवा चौथ के शुभ मुहूर्त, पूजन विधि और उसके महत्व के बारे में बताते हैं। इस दिन पूजन करने से न केवल आपके पति की आयु लंबी होगी बल्कि आपकी भी महत्वाकांक्षाएं पूरी होगी।
करवा चौथ शुभ मुहूर्त 2022। इस बार 13 अक्टूबर 2022 को करवा चौथ का शुभ मुहूर्त है। 13 अक्टूबर 2022 रविवार के दिन शाम पाँच बजकर छियालीस मिनट से छः बजकर पचास मिनट तक ही ये शुभ मुहूर्त रहेगा। इसका मतलब आप करीब एक मिनट के बीच ये पूजा कर सकते हैं। इस दिन की पूजा दो चांद के दीदार के बाद ही पूरी होती है, अर्थात आपके पति और आसमान का चांद। करवा चौथ के दिन चांद निकलने का समय है करीब रात आठ बजे से आठ चालीस के बीच में। करवा चौथ व्रत का महत्व। करवा चौथ का व्रत विवाहित महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए रखती हैं। इस दिन वे पूरे चांद को देखने के बाद ही अपना व्रत खोलती हैं। करवा चौथ पर पूरे दिन बिना कुछ खाए और पानी पिए रहती हैं महिलाएं। चंद्र उदय के बाद महिलाएं उगते हुए पूरे चांद को छलनी में घी का दिया रखकर देखती हैं और चंद्रमा को अर्घ देकर पति के हाथों पानी पीती हैं। इसके बाद ही उनका व्रत पूरा माना जाता है। यदि महिलाओं ने चांद देखने से पहले इस व्रत को तोड़ दिया तो ये व्रत खंडित हो जाता है। ये व्रत सूर्योदय से पहले ही चार बजे के बाद शुरू हो जाता है। इसमें भगवान गणेश, भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा की जाती है।
करवा चौथ 2022 पूजा की विधि। इस दिन सभी महिलाएं नए वस्त्र पहनकर, गहने पहनकर तैयार होती हैं। वे मेहंदी लगे हाथों से थाली सजाती हैं जिसमें घी का दीपक, धूप, अगरबत्ती, फूल, फल
होते हैं, साथ में पानी का लोटा होता है। पूजा सामग्री एकत्रित करने के बाद भगवान गणेश जी की पूजा के बाद उनमें से एक महिला सभी को करवा चौथ की कथा सुनाती हैं। सभी महिलाएं पूजा करने के बाद एक दूसरे से अपनी थाली बदलती हैं और भगवान से प्रार्थना करती हैं कि उनके पति की आयु लंबी हो। करवा चौथ व्रत की कथा सुनने के बाद बाद लोटे के जल को सूर्यास्त होने से पहले सूर्य भगवान को चढ़ाती हैं। बाद में सभी महिलाएं चांद के दीदार से ये पहले परिवार वालों के लिए पकवान बनाना शुरू कर देती हैं ताकि रात को चांद देखने के बाद वे पूरे परिवार सहित भोजन ग्रहण कर सके। आइए जानते हैं भारत के किन राज्यों में होता है करवा चौथ व्रत का रुझान। भारत में हर साल मनाया जाने वाला करवा चौथ का त्यौहार दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा राज्य में काफ़ी प्रचलित है। हालांकि कई जगह अविवाहित महिलाएं भी अच्छे पति की कामना के लिए ये व्रत रखती हैं। करवा चौथ में खाया जाने वाला भोजन करवा चौथ के दिन सूर्य उदय से पहले जो सरगी खाई जाती है उसमें मिठाई, मठरी, काजू, किशमिश, ड्राई फ्रूट और अन्य पदार्थ शामिल होते हैं। इसके अलावा व्रत पूरे होने के बाद अपने परिवार के साथ छोले, पूरी, शाही पुलाव जैसे अनेक स्वादिष्ट व्यंजनों का लुत्फ उठा सकती हैं। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये करवा चौथ पूजा विधि? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, keep support.